ऑस्ट्रेलिया में एक अपॉइंटमेंट लिया और उन्होंने मेरी पत्नी स्वाति को फ़ोन किया कि I am sending a video show it to chief उन्हें दिखाएँ और now I will burn with it समझ में नहीं आया उन्हें भी कि इसका क्या मतलब हुआ now I will burn with it Australia में उन्होंने अपॉइंटमेंट लेके मेरी एक कविता, माँ कविता है, उसकी चार पंक्तियाँ उन्होंने अपने हृदय स्थल पे उसका परमानेंट टैटू करवाया और कहा कि अब इस शरीर के साथ ही ये पंक्तियाँ जाएँगी।
ये हमारे शो के प्रोड्यूसर हैं।
जी उदय जी मैं मिला इनसे।
दर्शकों को भी मैं बता दूँ, ये उदय हैं। जब भी आप उदय को देखें तो उदय के दोनों गालों पर आप लोग हंस क्यों रहे हैं भाई? ये क्या, ये लोग हंस क्यों रहे हैं?
एक इन हाउस एक छोटा सा मीम चलता है उसको लेकर इनकी खुशी है।
क्या है वो मीम आप बताना चाहेंगे?
सर हमारे एक परम मित्र दीप हैं उन्होंने एक मीम बनाया हुआ है कि जब मैं खुश होता हूँ तो गालों पे लाल लाल हो जाता है तो उस तरीके से वो मीम है।
दर्शकों से क्या छिपाना?
लाली आ जाए।
लाली आ जाती है। जी।
सर अ, मेरा सवाल था एक वो ऑस्ट्रेलिया वाला क्या किस्सा है कि ऑस्ट्रेलिया से कोई कॉल आया था फिर वो फ़ोन पर आप बात नहीं कर पाए अ, मैम ने बात की एक आपके किसी दोस्त का किस्सा है उन्होंने ऑस्ट्रेलिया से आपको फ़ोन किया था। अ,
क्या था मुझे खुद भी आप याद नहीं।
वो काफ़ी आप उस किस मतलब उस कॉल के बाद काफ़ी भावुक भी हो गए थे उन्होंने आपकी कविता को अपने जी।
ओ अच्छा ओ हाँ ये, ये कमाल का अच्छा।
गुड रिसर्च।
वो वो मेरे अनुज हैं और मेरे बहुत चाहने वाले हैं बहुत प्रिय हैं और आपके यहाँ आ चुके हैं गेस्ट इन न्यूज़ रूम में। लक्ष्यराज सिंह मेवाड़ उनका नाम है और वो तो उनका मैं व्हाट्सएप इस्तेमाल करता नहीं था, अभी थोड़ा बहुत ज़रूरत लगी तो और कॉल भी रिजेक्ट पे रहता था।
जी जी।
तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में एक अपॉइंटमेंट लिया और उन्होंने मेरी पत्नी स्वाति को फ़ोन किया कि I am sending a video show it to chief उन्हें दिखाएँ और now I will burn with it. समझ में नहीं आया उन्हें भी कि इसका क्या मतलब हुआ now I will burn with it. Australia में उन्होंने अपॉइंटमेंट लेके मेरी एक कविता, माँ कविता है, उसकी चार पंक्तियाँ उन्होंने अपने हृदय स्थल पे उसका परमानेंट टैटू करवाया और कहा कि अब इस शरीर के साथ ही ये पंक्तियाँ जाएँगी। तो ये उनका, उनकी माँ के प्रति सम्मान, हिंदी कविता के प्रति सम्मान और कवि के प्रति सम्मान। तो बड़ा भावुक हो गया था जब वो वीडियो, मैंने मैडम को कहा मैं पूरा वीडियो देखूँगा नहीं, ये लिखा हुआ मैं देख नहीं पाऊँगा, लेकिन निश्चित तौर पे एक क्षण ऐसा था जो ज़िंदगी भर न भूलने वाला हो, ये अद्भुत था।
आप हमें उस कविता की कुछ पंक्तियाँ सुना सकते
ये माँ कविता तो वैसे बहुत लंबी, जिन पंक्तियों की बात मैं कर रहा हूँ वो कविता मैंने 12 साल की उम्र में लिखी थी। उस कविता को आज मैं खारिज करता हूँ, वो बच्चे जैसी ही कविता है। जो बाद में माँ कविता लिखी वो तो अलग है, जो मैंने बहुत सारे शोज़ में सुनाई भी है और बड़ी लोकप्रिय कविता है। उस कविता की पंक्तियाँ, तब बारह साल के बच्चे को ये पता नहीं होता कि माँ को आप परिभाषाएं नहीं दे सकते, बारह साल का बच्चा क्या जाने। लेकिन तब मैंने लिखा था कि हम एक शब्द है तो वह पूरी भाषा है, हम कुंठित हैं तो वह एक अभिलाषा है, बस यही माँ की परिभाषा है। हम समुद्र का है तेज वेग तो झरनों का वह निर्मल स्वर, हम एक शूल है तो वह सहस्त्र ढाल प्रखर, हम दुनिया के हैं अंग वह उसकी अनुक्रमणिका है, हम पत्थर के हैं संग वह कंचन की कणिका है, हम बकवास है वह भाषण है, हम सरकार है वह शासन है, हम लवकुश है वह सीता है, हम छंद है वह कविता है, हम राजा है वह राज है, हम मस्तक है वह ताज है, वही सरस्वती का उद्गम है, वही एक सुभाषा है, हम एक शब्द है तो वह पूरी भाषा है, बस यही माँ की परिभाषा है।
क्या बात, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
तब ये लिखा था, तो उसकी चार पंक्तियां उन्होंने गुदवाई थी। आज मैं खुद इस कविता को खारिज करता हूं कि माँ को परिभाषाएं आप दे नहीं सकते, क्योंकि जिस माँ ने हमें लिखा हम उस पर क्या लिखेंगे। तो जो कविता मेरी बड़ी लोकप्रिय हुई वो ये थी कि जब माँ नहीं होती तब जिंदगी क्या होती है, वो ये कविता।